नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग एडवानस एक्षल ट्रेनिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब विडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीखते हैं एडवानस एक्षल एंड वीबिय माइक्र प्रोग्रामिंग तो दोस्तों आज हम डिस्कॉस करने जा रहे हैं एक्षल टूटॉजर नाइन्टीन की नई फॉर्मूला स्विच फॉर्मूला के उपर और स्विच फॉर्मूला में हम डिस्कॉस करेंगे कि किस तरह से स्विच का इस्तमाल हम करते हैं तो video स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर ले अगर subscribe नहीं किया है तो और notification मी on कर लेंगे तो आप मेरी विडियो को पा सकते हैं या फिर अगर आपको मेरी विडियो नहीं मिलती है तो youtube के search page पे आप जो है कि एक फर्मूला हम यहां लगाना चाहते हैं जैसे की याद होगा मैं सीूज का फर्मूले की वीडियोा डाला था यह लंग में घर वान हो तो नह जो Grund Crane कि Sunday, Monday, Tuesday इस तरह से इस नंबर में आं तो यहां पर मैं टू देती हैं तो यहां पर हमने पास एक चूज का फॉर्मॉला था कि वन दिया तो आ जाएगा यहां पर तो चूज का फॉर्मॉला क्या करता था उसको समझ लिजिए कि हमने यहां पर इंडेक्स नंबर दे दी है और एक-एक करके हम यहां वैलू दे देते हैं तो यहां पर अगर मैं टू करता स्वरी माफ कीज़ेगा हमने एक छोटी सी गलती इसमें कर दी है एक साथ रेफरेंस से सैप्ट नहीं करता है हमने सोचा कि नहीं आया होगा लेकिन नहीं तो यहां पर हम वन बाइवन दोंगे टू इस तरह से तो एक सिक्वेंस नंबर में आटूमेटिक उठा लेता था आपके सामने दिख रहा है आपको यगा ऑटूमेटिक उठा लेगा वन संडें अगर टू किया तो मन्डें थ्री किया थीज्डे इस तरह से तो यहां पर हमने कंडिशन जो है सिर्फ एक दिया हुआ है तो यह अट इंडेक्स नंबर पे चलता है, one होगा तो पहले वाले को शोग करेगा, two होगा तो दूसरे वाले को, three होगा तो तीसरे वाले को, चाओंगा, चाओंगा चाओंगा नोग करेगा, अलग-अलग conditions नहीं लेता है मैं यहाँ पे ऐसा करना चाहता हूं कि अगर मैं यहाँ पे 120 लिखूं तो यहाँ पे मुझे 120 का इस्तमाल मिल जाए तो इसके लिए हम use करेंगे switch formula को कि switch हमने expression को select किया और हमने दिया कि अगर 100 हो तो sunday दिखें अगर 200 हो तो हम यहाँ पे Monday दिखें 300 हो तो यह आपका एक में मिस कर गया है और यहाँ पर हम फो इसी तरह से हम सब को one by one आपका result and value सेलेक्ट करना परेगा result and value result and value result and value और फिर एंटर बारेगा तो अगर मैं यहाँ पे 140 लिखता हूँ तो 140 का result आ जाएगा अब question यहाँ आता है कि इसको तो हम we look up से भी कर सकते थे और we look up से तो और आसानी से हो जाता है कि हम we look up लगाते और इसको सेलेक्ट कर लेते हैं कॉमा टू कॉमा जीरो तो वी look up हमेशा left to right चलेगा अगर आपको reverse करना हुआ तो मतलब कि आपकी आपका यह इसमें होता है तो वी look up वर्क नहीं करता है यह नहीं होता अगर मैं इसको डिलीट कर दूँ अगर यह नहीं होता तो तो यह result आपका नहीं आता क्योंकि इसको हिसावत चलेगा लेकिन आप इसमें rewards वी look up की तरह भी इस्तिमाल कर सकते हैं कि आप इसको दिरिजिए switch और हमने इसको select किया कॉमा हमने expression को select किया यहां पर इसको सोरी इसको और इसको इस तरह से कॉमा इसको select किये और इसको इसकी को बात नहीं होती है आप horizontal vertical कहीं भी data पर आओ किसी और सीट पर आओ तो आप इसका इसका इस्तमाल easily कर सकते हैं कुछ हद्था के फायदेमंद है लेकिन हमेशा बड़े data और बड़े चाहिए पर फायदेमंद नहीं होता है जाहते मेरी research है क्योंकि इसके लिए हम match index और बहुत सारी और वी तरीके हैं जो कि हम लगा सकते हैं बड़ा data होगा तिस तरह से बड़ा एक करके select करनत्रास मुस्किल हो जाता है लेकि छोटे data पर बहुत अच्छा परफ है मेरे website ibtindia.com पर जाके आप ले सकते हैं कोई भी दिक्कत हो तो मुझे इस नंबर पर call कर सकते हैं और वीडियो को ज़्याज़ा लाइक करें और ज़्याज़ा लोगों को share करें थाइंक्स पास कि इस वीडियो है बेनाइस देर